गुड मोरिंग गियर मोरे स्टास तोड़े इस वी आर गोईंग टो डिसकस एबार सॉल कॉशन पेपर आफ हिंदी बैच्छो आपको कॉशन पेपर कैसे सॉल्व किया जाता है मैं वो बताऊंगे आपको स्टुडेंट्स आपको यही पेपर दिया गया था याद आया स्टुडेंट्स आपको ओके चलिए हम कॉशन पेपर को सॉल्व करते हैं फर्स्ट आपका क्या दिया गया था नीचे दिये गए सब्दों के बहुबचन सब्द लिखो जैसे पत्ता का बहुबचन क्यों होगा पत्ते लड़का का लड़के बल्ला का वहुबचन बल्ले ताला का ताले आपको क्या है प्रावाची सब्द लिखिए प्रतेक के लिए दो दो सब्द आपको प्रावाची लिखनी थी जैसे जल का पानी नीर आकास का नभ गगन मा का क्या होता है माता, जननी, धर्ती का पृतिवी भूमे काफी बच्चों ने अच्छा भी किया था कुछ बच्चों से मिस्टेक भी हो गया था तो मैं यहाँ पर बता दे रहे हूँ आप एक बार वीडियो को देखेंगे फिर से और लंड करेंगे ठाड आपका क्या है? नीचे दिये गए सब्दों के विलोम सब्द लिखो जैसे रात का विलोम क्या होगा? दिन, अंधिकार का प्रिकास, कड़ुआ का मीठा, नीचे का उपर कड़ुआ का बहुत सारे बच्चों ने सच लिखा था बट वो रॉंग है कड़ुआ का क्या होगा विलोम? मीठा ओके स्टुडेंट्स पोर्थ आपका क्या है? क्रिया सब्द को रेखांकित करो मैंने स्टुडेंट्स आपको क्रिया वीडियो के थ्रोभी पढ़ाया था और इवाईज भी आपको करवाया गया था क्रिया जैसी मा खाना बना रही है बनाना क्या है? क्रिया घोडा दोड रहा है घोडा दोड रहा है दोड़ना क्रिया राहुल गेंद से खेल रहा है खेलना यहां पर क्या है? क्रिया गाय घास खा रही है खा क्या है यहां पर? क्रिया पुल्लिंग सब्दों का इस्त्रीलिंग सब्द लिखना था बेटा का बेटी लेखक का लेखक का ओकी स्टुडेंट्स समझ में आया आपको पेपर सभी बच्चों को समझ में आया होगा आप एक बार वीडियो फिर से देखिएगा समझने का प्रयास करेगा ओकी थाइंक्यू क्लास